हेलो एवरीवन वेलकम टो माई यूटूब चानल इस वीडियो में आप लोगों को आउट लाइनर कैसे यूज करें और मेरी तरह आपके भी लिप्स नीचे के मोटे और उपर के पतले हैं तो उसके लिए आपको क्या करना चीहें वह भी बताऊंगे और किन बातों का ध्यान चीहें आउट लाइनर फिल करते टाइम जिससे आपके जो लिप्स है बहुत अट्राक्टिव लगें आपको मैं बताती हूँ सबसे पहले एक लिप्लाइनर की जरूरत पड़ें पर एक लिप्स चीह जो भी आपको पसंदें मैंने जो लिप्लाइनर लिया है वो कलर बार का उसको अच्छे से शाप करें जिससे कि आपको प्रॉब्रम ना शाप कर लिया है शाप करने के बाद सबसे पहले आपने अपनी जो वी है उपर की उसको क्रॉस में लगाना है इस तरह से क्रॉस लाइन लगाना है उसके बाद इसी क्रॉस को फोलो करना है अगर आपकी लिप्स उपर से पतले हैं मेरी तरह और नीचे से मोटे हैं तो आप लिप्स से थोड़ी से ऊपर आउटलाइन करोगे अगर आपके लिप्स बहुत ज़्यादा थिन है बहुत ज़्यादा पतले हैं तो आप अपने अच्छल जो आउटलाइन है उसे थोड़ा से नीचे करके आउटलाइन करें जिसे के अपके लिप्स थोड़ी से मोटे लगेंगे जैसे बहुत गेता है मेरे ओपर जो लिप्स से ववा पतले हैं नीचे की कॉर डिंगए तो मैने जो मेरा एक्छल और जब भी आउटलाइन करें तो पूरे लिप्स को कवर करें नीचे अला उसको ऐसे मिला देना है और लिप्सी ज्यादा स्टे रहे इसलिए जो भी आप आउटलाइन यूज करते हैं पहले उसी आउटलाइन को फिल कर दें लिप्स में अब देखो दोनों लिप्स जो है इकवल शेप में लग रही है जितना नीचे का लिप्स मोटा है उसका ही उपर का लग रहा है और इसके उपर जो है लिप्स्टिक फिल करनी है इससे क्या होगा जब आप आउटलाइन फिल करती है उसके उपर लिप्स्टिक लगाती है तो आ मैं हमीशा सबसे पहले आउटलाइन करने के बाद उसी आउटलाइनर से लिप्स में फिल कर देती हूँ जो है लिप्सचिक अप्लाइ करती हूँ यह जो मैं लिप्सचिक यूज करी हूँ वो मेबलीन का न्यू योक है और इसका नंबर है 691 रिच रूबी है अब यह मैंने लिप्सचिक भी फिल कर लिया अब देखो मेरी लिप्स जो है बिल्कुल एकवाल लग रहे हैं नीचे और ऊपर के तो आप अपने आक्चोल आउट लाइनर को छोड़ के उससे थोड़ा से ऊपर आउट लाइन करके उसी पैंसल को फिल करके इस तरह से आप लिप्सचिक लगा सकती है जिससे आपके लिप्सक बहुत अट्राक्टिव लगे आई होप यो गाइस आप लोगों को मेरी वीडि को लाइक करें मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें थांक यू फो वोचिंग इस वीडियो बाई